नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम। आप सभी का स्वागत अभिनंदन है टीटी फैमिली शिक्षकों के परिवार jaiswal Coaching Center पर, पावर्ड बाय शिक्षा ही प्रकाश है। दोस्तों, हम आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं बाल विकास सीडीपी के MOCK TEST की बात करेंगे। और पिछले MOCK TEST में MOCK TEST में हमने ट्वेंटी क्वेश्चंस ही किया था, लेकिन आज के MOCK TEST में हम टोटल थर्टी क्वेश्चंस कर रहे हैं। और ये थर्टी क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है सिलेक्शन पाने के लिए, टेट एग्जाम को फतेह करने के लिए, पहली बार में फतेह करने के लिए। अब की बार फतेह बिल्कुल होगा, एक सौ एक परसेंट सिलेक्शन होगा सारे प्रश्नों का, सारे प्रश्न के MOCK TEST का। आपको कमेंट करके बताना है इस MOCK TEST में थर्टी में से आपने कितना स्कोर प्राप्त किया है। और इसका पहला पार्ट आपने नहीं देखा है तो आई बटन पर लिंक ऑलरेडी दे दिया गया है। तो चलिए शुरुआत करते हैं। पहला प्रश्न स्क्रीन पर, मैं आपके साथ jaiswal sir. पहला प्रश्न दिया गया कि वातावरण में क्या सम्मिलित है। सभी लोग यहाँ पे कमेंट करके बताइएगा कि वातावरण में क्या सम्मिलित है। ऑप्शंस आपकी स्क्रीन पर दिए जा चुके हैं, विद्यालय, परिवार, पड़ोस, समाज, उपरोक्त सभी। देखिए, एक सबसे यमी वातावरण, वातावरण मतलब होता कहीं भी हो सकता है, आगे पीछे दाएं बाएं, मतलब हमारे चारों तरफ। तो विद्यालय, परिवार, पड़ोस, समाज, ये सभी क्या है वातावरण में सम्मिलित होते हैं। उपरोक्त सभी, डी वाला ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा। इसके साथ ही हम बात करेंगे दूसरे प्रश्न की। दूसरा प्रश्न जो आप लोगों की स्क्रीन पर आ चुका है। दूसरा प्रश्न पूछा जा रहा है यहाँ पे दोस्तों कि खाली स्थान की लिखावट स्मरण शक्ति का भाषा अच्छी होती है। किसकी? स्त्रियों की लिखावट, पुरुषों की, दोनों की, इनमें से कोई नहीं। तो कहीं ना कहीं देखा जाए तो स्त्रियों की लिखावट स्मरण शक्ति का भाषा अच्छा होता है। ऐसा क्यों कहा गया है? ये लिंग, लिंगवारिता की बात करेंगे, ठीक है। तो कहीं ना कहीं इस प्रश्न की बात करते हैं। आप लोग भी अपना फीडबैक बता सकते हैं। आपका एक एक फीडबैक सर्वोपरि है, शर्मान है। jaiswal sir अभिनंदन स्वागत करते हैं। अगला प्रश्न है, खाली स्थान में तर्क शक्ति, वैज्ञानिक सोच तथा आत्मनिर्देशन अधिक होता है, किन में होता है? तो यहाँ पर पुरुषों की बात होती है। देखिए, जहाँ पर तर्क शक्ति और वैज्ञानिक सोच और आत्मनिर्देशन होता है वहाँ पे पुरुषों की बात की जाती है, और जहाँ पे लिखावट और स्मरण शक्ति की भाषा अच्छी होती है वह स्त्रियों की बात की जाती है। तो ये दोनों चीज़ों को आप लोगों को समझ लेना है। इसके साथ ही अगला प्रश्न आप लोगों के स्क्रीन पर है। अगला प्रश्न है कि व्यक्तिगत भिन्नता का आधार क्या होता है, सभी बताइएगा। अनुवांशिकता, वातावरण, संस्कृत तथा लिंग भेद, आयु और बौद्धिक विकास, या ये सभी होते हैं। तो आप सभी जानते हैं, आप सभी लोग ज्ञानी सर्वविख्याता हैं, भावी अध्यापक अध्यापिकाएं हैं कि व्यक्तिगत भिन्नता का आधार जो होता है वह अनुवांशिकता तथा वातावरण होता है। पहला ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। कोई भी डाउट हो कमेंट कीजिए, आपका एक एक कमेंट फीडबैक सर्वोपरि है, सम्मान है। jaiswal sir अभिनंदन स्वागत करते हैं। इसी के साथ ही हम बात करेंगे अगले प्रश्न की। अगला प्रश्न जो स्क्रीन पर आ चुका है, प्रश्न क्या पूछा जा रहा है, आइए देख लेते हैं। प्रश्न पूछा जा रहा है दोस्तों कि वंश परंपरा खाली स्थान गुणों का हस्तांतरण होता है। अक्सर हम देखते हैं, सुनते आ रहे हैं कि वंश से हमारी परंपरा ये चली आ रही है। ये जो परंपरा चली आ रही है तो वंश परंपरा द्वारा जो है शारीरिक गुणों का हस्तांतरण होता है, मानसिक का दोनों का होता है या इनमें से कोई नहीं होता। तो वंश की जो परंपरा चली आती है, ठीक है, जैसे राम जी की परंपरा थी, आपने सुना होगा, प्राण जाए पर वचन न जाए, वचन देने की उनकी परंपरा थी कि जब वो वचन दे देते थे तो उस वचन पर कायम रहते थे। इसी प्रकार वंश परंपरा द्वारा जो गुणों का हस्तांतरण शारीरिक और मानसिक दोनों रूपों में होता है, तो यहाँ पे थर्ड वाला ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। इसी के साथ ही हम बात करेंगे अगले प्रश्न की, जो अगला प्रश्न आप लोगों के स्क्रीन पर है। अगला प्रश्न है, मैं कल्पना की मात्रा अधिक होती है शैशव काल में, बाल्यावस्था, किशोरावस्था, प्रौढ़ावस्था। मैं शब्द, तो जो मैं कल्पना की मात्रा अधिक होती है वह ज़्यादातर हम शैशव काल में, ठीक है, मैं लूँगा, मैं ही खाऊंगा, मैं ही ऐसा करूँगा, ऐसा जो होता है वह शैशव काल की बात करेंगे। और आप भी जानते हैं, आप भी बचपन से गुजर चुके हैं, आपके आसपास बच्चे हैं, आपके घर में बच्चे हैं। मनोवैज्ञानिकों के अनुसार वर्ष की आयु में बौद्धिक न्यूनता का आरंभ होता है, तो सभी लगभग जानते हैं कितना होता है, सभी कमेंट कीजिए, फिफ्टी, सिक्सटी, सेवेंटी, एट्टी, तो हम बात करेंगे सिक्सटी। जी हाँ, मैं मनोवैज्ञानिकों के अनुसार साठ वर्ष की आयु में बौद्धिक न्यूनतम का आरंभ, मतलब बौद्धिकता जो है न्यूनतमता, कहते हैं ना साठिया लग चुका है। कहते हैं अगर किसी चीज़ को व्यक्ति भूल जाता है तो उसको हम घर में या गांव में ग्रामीणों में क्या कहते हैं, साठिया लग चुका है। ठीक है, तो यहाँ पे साठ वर्ष की हम बात करेंगे। इसी के साथ ही हम बात करेंगे अगले प्रश्न की। खाली स्थान में वीरता व साहस की भावना जो है अधिक होती है, किसमें होती है, पुरुषों में, स्त्रियों में, दोनों में। देखिए कहीं ना कहीं वीरता और साहस की जब भी बात की जाती है तो लक्ष्मीबाई का अवश्य नाम आता है, लेकिन जब pedagogy की बात की जाती है, शिक्षा शास्त्र की बात की जाती है तो पुरुषों का नाम यहाँ पे आ जाता है। ठीक है, तो पहला ऑप्शन यहाँ पे ए, सही हो जाएगा। ए, कोई भी डाउट हो physiology question in Hindi by Jaiswal sir आप सर्च कर सकते हैं। फेसबुक, इंस्टाग्राम, फेसबुक पेज से जरूर जुड़ जाइएगा, ट्विटर से जुड़ जाइएगा। एक साथ मिलकर शिक्षकों का परिवार, शिक्षक एक साथ मिलकर रहें, क्योंकि जब मुट्ठी खुली हुई होती है तो वो नाजुक कहलाती है, उतना मजबूत नहीं होती है। लेकिन जब मुट्ठी बंद हो जाती है, वो जब मुक्का गलता है ना, किसी को थप्पड़ मारेंगे तो सह लेगा, लेकिन जब मुक्का गलता है तो उसको अंदर तक दर्द का एहसास होता है। ठीक है, तो एकता ही सब कुछ होता है। अगर आपके पास एकता है तो आप सब कुछ कर सकते हैं। अगला प्रश्न है, मैं स्नेह, दया, ममता, लज्जा आदि गुण हार्दिक होते हैं, ये किसके हार्दिक होते हैं, स्त्रियों के होते हैं। देखिए जब भी स्नेह ममता की बात की जाती है, लज्जा की बात की जाती है, स्त्रियों की बात की जाती है, फीमेल की बात की जाती है, आप भी अच्छी तरह से जानते हैं, समझते हैं। आइए बात करेंगे अगले प्रश्न की। अगला प्रश्न दोस्तों आप लोगों की स्क्रीन पर है कि सामाजिक बुद्धि की दृष्टि से अग्रणी कौन होते हैं? पुरुष होते हैं, महिलाएं होती हैं, दोनों होते हैं या इनमें से कोई नहीं। ये सारे मॉडरेट क्वेश्चन है साथियों। तो सामाजिक बुद्धि की दृष्टि से देखा जाए जो अग्रणी होते हैं वह महिलाएं होती हैं। कौन होता है दोस्तों? महिलाएं होती हैं। सभी कमेंट कीजिएगा। सभी मित्रों को जय हिंद, वंदे मातरम, इंकलाब जिंदाबाद। दोस्तों सभी एनर्जी कायम रखिएगा, सारे प्रश्नों को अटेंड कीजिए। अपना MOCK TEST यहाँ पे चल रहा है सभी शिक्षक बंधुओं का, इसके बाद प्रैक्टिस सेट चलेगा, सभी सब्जेक्ट का प्रैक्टिस सेट चलेगा, लेकिन सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट बाल विकास, सीडीपी, मनोविज्ञान है, साइकोलॉजी है। अगला प्रश्न है, किस मनोवैज्ञानिक ने व्यक्तियों को तीन श्रेणियों अंतर्मुखी, बहिर्मुखी और उभयमुखी में विभाजित किया है? सभी बताइएगा किसने, किसने विभाजित किया है? तो जुंग ने विभाजित किया है। डी वाला ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। इसी के साथ ही आपका अगला प्रश्न है, व्यक्तिगत शिक्षण विचार से प्रेरित होकर व्यक्तिगत शिक्षण की कौन सी योजना आरंभ की गई? तो ये जो योजना आरंभ की गई थी डाल्टन योजना और बिनेटिका योजना। जी हाँ, व्यक्तिगत शिक्षण विचार से प्रेरित होकर व्यक्तिगत शिक्षण की जो योजना डाल्टन और बिनेटिका दोनों योजना को जो है आरंभ किया गया था। तो यहाँ पे हमारा जो है थर्ड वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। इसी के साथ ही आपका अगला प्रश्न यहाँ पे दिया गया है कि किस मनोवैज्ञानिकों ने विचार की दृष्टि से व्यक्तियों का श्रेणी विभाजन इस प्रकार किया: अमूर्त चिंतक, विचार प्रधान चिंतक, वस्तुपरक चिंतक तथा आंगिक अनुभव प्रधान चिंतक। ठीक है, तो ये जो किस मनोवैज्ञानिक ने ये सारे जो हैं विभाजन व्यक्तियों को श्रेणी में किया है, तो किनके विचार की दृष्टि से? थॉर्नडाइक की बात करेंगे। थॉर्नडाइक मनोवैज्ञानिक हैं। ठीक है, ये कहाँ के निवासी हैं, किस पर प्रयोग किया गया है, ये सारा चीज़ें आपको जानना बहुत ज़रूरी है। और थॉर्नडाइक, स्किनर, कोहलबर्ग से संबंधित हम क्वेश्चंस कर चुके हैं, महत्वपूर्ण टॉप फिफ्टी क्वेश्चन जो आपने नहीं देखा है तो वो वीडियो जरूर देख लीजिएगा। व्यक्तिगत भिन्नता के प्रकार हैं। देखिए, व्यक्तिगत भिन्नता के प्रकार मानसिक, शारीरिक भी होती है, योग्यता के अनुसार भी होता है, भावात्मक स्वभावगत भी होता है। तो ये सभी प्रकार की व्यक्तिगत भिन्नताएं पाई जाती हैं। हमारे और आप में व्यक्तिगत भिन्नताएं पाई जाती हैं। आसपास के जो लोग हैं, हमारे घरों में भी व्यक्तिगत भिन्नता पाई जाती है। ठीक है, अगला प्रश्न है, किस मनोवैज्ञानिकों ने व्यक्तिगत भेद इस प्रकार दिए हैं? सैद्धांतिक, आर्थिक, सामाजिक, सौंदर्यात्मक और राजनीतिक, धार्मिक। ये सारे जो हैं व्यक्तिगत भेद बताए हैं। किस मनोवैज्ञानिक ने बताए हैं? जुंग ने, स्प्रिंगर ने, ट्रॉटर ने या ट्रेमन ने बताए। तो आप सभी लोग जानते हैं स्प्रिंगर ने सैद्धांतिक, आर्थिक, सामाजिक, सौंदर्यात्मक, राजनीतिक, धार्मिक ये सारे व्यक्तिगत भेद बताए हैं। मनोवैज्ञानिक कौन है? स्प्रिंगर है।
लगभग आधे प्रश्न कंप्लीट कर चुके हैं। अगला प्रश्न स्क्रीन पर है, किस मनोवैज्ञानिकों ने व्यक्तियों का भेद इस प्रकार किया है? मानसिक रूप से स्तर और मानसिक रूप से अस्तर, स्तर और अस्तर दोनों रूपों से मानसिक किया है। तो किस मनोवैज्ञानिकों ने व्यक्तिगत भेद किया है सभी लोग बताइएगा। तो ये हो जाते हैं टोटल, थर्ड वाला ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि संवेगों की भिन्नता जो है व्यक्तित्व के खाली स्थान किसके लिए समस्या होती है? समायोजन के लिए, विकास के लिए, प्रत्यक्षीकरण या प्रस्तुति की बात करते हैं। तो आप सभी मित्र जानते हैं, आप सभी शिक्षक बंधु जानते हैं, प्रत्येक भाई बहन गृहिणी यहाँ पे सभी लोग जानते हैं। और jaiswal sir आप सभी को नमस्कार करते हैं, आप सभी के माता पिता को प्रणाम करते हैं। देखिए संवेगों की भिन्नता जो है व्यक्तित्व के किसके लिए समस्या होती है, सभी जानते हैं समायोजन में होता है। अगर देखिए भिन्नता है हमारे घर में, अगर व्यक्तिगत भिन्नता अलग अलग है तो संयोजन में कहीं ना कहीं प्रॉब्लम आती है, और सभी का अगर मन विचार एक है तो कोई दिक्कत ही नहीं होती है। ठीक है, तो संयोजन कहाँ पर होता है? जहाँ पर संवेगों की भिन्नता होती है। ठीक है, व्यक्तित्व के संयोजन के लिए समस्या उत्पन्न हो जाती है। अगला प्रश्न है साथियों कि व्यक्तित्व भेदों के मापन हेतु परीक्षण क्या होता है? व्यक्तित्व मतलब व्यक्तिगत जो हमारे और आप में विभिन्नताएं पाई जाती हैं, इन भेदों को मापन हेतु एक परीक्षण होता है, और वो परीक्षण बुद्धि परीक्षण तथा कर्म सूचक परिमाप है, व्यक्तित्व परीक्षण तथा अभिरुचि है, या निर्धारण परीक्षण या अभिवृत्ति है। इन तीनों में से कौन सा परीक्षण है सभी लोग बताइए, और ये आपको कमेंट करके बताना है। ये आप लोगों को सर्च करना कि व्यक्तिगत भेदों के मापन हेतु परीक्षण कौन कौन सा है। ठीक है, I hope आप समझ गए होंगे और ये चीज़ आप अवश्य करेंगे, सर्च करेंगे और हमें बताएंगे। ठीक है, हमारा आंसर मत देखिएगा कि हमने जो किया गलत भी हो सकता है। ठीक है, इसलिए हम आप पर छोड़ रहे हैं कि आप इसका आंसर क्या जवाब देते हैं, आप लोगों का कमेंट क्या आता है। आइए बात करेंगे अगले प्रश्न की। बुद्धि परीक्षण द्वारा जो है व्यक्ति की भिन्नता का पता लगाया जाता है, शारीरिक लगाया जाता है, मानसिक, आर्थिक या सामाजिक। तो ये चीज़ें तो आप जानते होंगे कि बुद्धि परीक्षण का अगर जिक्र हुआ है और इसके द्वारा व्यक्ति के, ठीक है, भिन्नता का पता लगाया जा सकता है तो वह मानसिक ही है। ठीक है, क्योंकि बुद्धि की बात करेंगे और बुद्धि का संबंध यहाँ पे मानसिक ही लग रहा है। ठीक है, शारीरिक भी लगता है लेकिन शारीरिक से ज़्यादा मानसिक यहाँ पे ज़्यादा ऑप्शन हमें सटीक बैठ रहा है। अगला, किस परीक्षण द्वारा बुद्धि, अभिरुचि, अभिवृत्ति, व्यक्तित्व की विशेषताओं के आधार पर व्यक्ति का कर्म निर्धारित किया जाता है? देखिए व्यक्ति का जो कर्म निर्धारित किया जाता है वह किस पर? कर्म सूचक परिमाप के द्वारा किया जाता है। क्योंकि यहाँ पे हमारा सही उत्तर दे दिया गया यहीं पर, व्यक्ति का कर्म का निर्धारण करना, तो व्यक्ति का कर्म का निर्धारण कर्म सूचक परिमाप के द्वारा हो किया जाता है। ये भी ठीक है, तो प्रश्न पर ही उत्तर होता है, थोड़ा हमें ध्यान देना होता है कि क्या पूछा जा रहा है। किस परीक्षण में साक्षात्कार, प्रश्नावली, निर्णय विधि, कर्म निर, निर्धारणी प्रक्षेपण विधियों द्वारा व्यक्तित्व भिन्नताओं का पता लगाया जाता है। तो वह कौन सी हैं, वो सभी लोग जानते हैं, व्यक्तित्व परीक्षण होता है। ठीक है, व्यक्तित्व परीक्षण में साक्षात्कार, प्रश्नावली, निर्णय विधि, कर्म निर्धारणी प्रक्षेपण विधियों का व्यक्तित्व भिन्नताओं का पता लगाया जाता है। व्यक्तित्व परीक्षण की बात करते हैं। आइए बात करते हैं अगले प्रश्न की। अगला प्रश्न है दोस्तों कि किस परीक्षण द्वारा जो है व्यक्ति द्वारा या किस परीक्षण द्वारा व्यक्ति की रुचि तथा रुझान का पता करके व्यक्तित्व भिन्नताओं का पता लगाया जाता है। वह आपका अभिरुचि परीक्षण है, निर्धारण परीक्षण है, अभिवृत्ति है या निष्पत्ति है। तो जिस परीक्षण द्वारा व्यक्ति की रुचि तथा रुझान का पता करके व्यक्तित्व भिन्नताओं का पता लगाया जाता है वह परीक्षण अभिरुचि परीक्षण होता है। क्योंकि रुचि और रुझान, आपने चुनाव में रुझान देखा होगा कि रुझान इस पार्टी पर पड़ रहा है, इस, ठीक है, इस सदस्य पर पड़ रहा है। तो रुझान और रुचि, रुचि जहाँ शब्द आ गया तो हमारा पहले से ही ऑप्शन कंफर्म होना चाहिए कि ये जो भिन्नता अभिरुचि परीक्षण ही कहला जा सकता है। ठीक है, आई होप समझ गए होंगे। आइए बात करते हैं अगले प्रश्न की। अगला प्रश्न, किन परीक्षणों का जो है प्रमापीकरण किया जाता है? अभिवृत्ति का, निष्पत्ति का, अभिरुचि का या निर्धारण का किया जाता है? सभी बताइएगा। ठीक है, चलिए सभी लोग बताइए कि किन परीक्षणों का प्रमापीकरण किया जाता है। और ये हमने आपको ऑलरेडी बता दिया, अगर आप डेली क्लास अटेंड करते हैं तो आपको ये बता दिया गया है, ये आपको कमेंट करके बताना है। ठीक है, अगर आप डेली क्लास नहीं अटेंड कर रहे हैं तो अपनी टीटी फैमिली से जुड़ जाइएगा, क्योंकि फ्री ऑफ कॉस्ट है सारी क्लासेज। ठीक है, नोट्स, पीडीएफ फाइल सब कुछ फ्री ऑफ कॉस्ट है, क्योंकि राष्ट्रहित में टीटी फैमिली है, शिक्षकों का परिवार है, आपका परिवार है, राष्ट्रहित में परिवार है, क्योंकि जो राष्ट्रहित में होता है वो हमारे सदैव हृदय में होता है, और जो हृदय होता है, हृदय हमेशा क्या कैसा होता है सभी लोग बताइए, भगवान से जो मिलता है फ्री में मिलता है। ठीक है, लेकिन उसको चलाना क्या है, उसको हमें ही चलाना होता है। कैसे चलाना, अगर रनिंग करते हैं तो हृदय की धड़कन गति तेज हो जाती है, अगर समान गति से पैदल चल रहे हैं, कुछ कार्य कर रहे हैं तो समान होता है। ठीक है, तो ये चीज़ें आप पे डिपेंड करती हैं। अगला प्रश्न, किन परीक्षणों से व्यक्ति की किसी व्यक्ति, वस्तु, संस्था या आदर्श के प्रति अभिवृत्ति का पता चलता है? तो वह आपकी अभिवृत्ति परीक्षण हो जाती है। अगला प्रश्न यहाँ पे दे देते हैं कि छात्रों द्वारा ग्रहण किए गए ज्ञान तथा कौशल का पता किस परीक्षण द्वारा लगाया जाता है। जी हाँ, जो छात्र ग्रहण करते हैं वो ग्रहण कर, करते हैं तो ज्ञान तथा कौशल का पता किस परीक्षण द्वारा और पता लगाया जाता है, तो वह आपका अभिवृत्ति है, निर्धारण है, निष्पत्ति है या अभिरुचि की बात करते हैं। तो छात्रों द्वारा जो ग्रहण किए गए ज्ञान तथा कौशल हैं, इनका जो पता है, जो परीक्षण है लगाया जाता है, वो भी आपका अभिवृत्ति परीक्षण हो जाता है। ठीक है, आई होप आप समझ गए होंगे। आइए बात करते हैं अगले प्रश्न की। छात्रों द्वारा ग्रहण किए गए ज्ञान तथा कौशलों का पता किस परीक्षण द्वारा लगाया जाता है? देखिए यहाँ पे प्रश्न दिया गया है कि छात्रों द्वारा ग्रहण किए गए ज्ञान और कौशल की बात की गई है। ठीक है, ज्ञान ज्ञान और कौशल परीक्षण की बात की गई है, तो यहाँ पे हम निष्पत्ति परीक्षण की बात करेंगे। ठीक है, तो छात्रों द्वारा ग्रहण किए गए ज्ञान कौशल का अगर पता लगाना है तो किस परीक्षण द्वारा लगाएंगे? निष्पत्ति परीक्षण द्वारा लगाएंगे, क्योंकि ज्ञान और कौशल का लगाना है तो कहीं ना कहीं हमारा निष्पत्ति परीक्षण की बात करते हैं। ठीक है, इनमें सारे में कन्फ्यूजन है तो कन्फ्यूजन बिल्कुल नहीं रखना है, कन्फ्यूजन को दूर करना है, सिलेक्शन को पक्का करना है, सिलेक्शन को एक सौ एक परसेंट यहाँ पे कंफर्म करना है। अगला प्रश्न कि गृह कार्य देते समय खाली स्थान का पूर्ण ध्यान रखा जाना चाहिए। बालकों का, बालकों की क्षमताओं का, बालकों की योग्यताओं का या उपरोक्त सभी का रखा जाना चाहिए। तो गृह कार्य देते समय खाली स्थान किसका पूर्ण ध्यान जो है रखा जाना चाहिए? तो देखिए बालक का भी रखना जाना चाहिए, क्योंकि आप जब होमवर्क देते हैं तो बालकों को भी रखेंगे और बालक की क्षमता है उसके आधार पर आप होमवर्क देते हैं, बालक की जो योग्यता है उसके आधार पर आप होमवर्क देते हैं। तो ये सभी जो हैं गृह कार्य देते समय आप शिक्षक के रूप में आपको ध्यान देना अवश्य हो चाहिए। अगला प्रश्न दिया गया है कि बालकों के परिवार में उनके विचारों, दृष्टिकोण, आवश्यकताओं आदि में भेद <clears throat> उत्पन्न करती है, वह आर्थिक दशाएं हैं, सामाजिक दशाएं हैं, या दोनों हैं, या इनमें से कोई नहीं है। ठीक है, तो बालकों के परिवार की बात करेंगे, उनके फैमिली अभिभावक की बात कर रहे हैं, तो उनके विचारों के दृष्टिकोण की आवश्यकताओं आदि में जो भेद उत्पन्न करती है वह आर्थिक दशाएं, सामाजिक, ये दोनों दशाएं होती हैं। यहाँ पे जो थर्ड वाला ऑप्शन दिया गया है वह हमारा सही हो जाएगा। इसके बाद दो प्रश्न और बचे हुए हैं, इस MOCK TEST को कंप्लीट करते हैं। किस मनोवैज्ञानिकों ने लिखा है कि समाजशास्त्र के साथ साथ शिक्षा का आधार मनोविज्ञान होना चाहिए? स्किनर ने लिखा है, जॉन डीवी ने लिखा है, सीरियल वर्ट ने लिखा है या टर्मन ने लिखा है। सभी अपने अपने विचार प्रकट कीजिएगा, अपने अपने विचार को कमेंट के माध्यम से बताइएगा कि जिस मनोवैज्ञानिकों ने समाजशास्त्र के साथ साथ शिक्षा का आधार मनोविज्ञान होना चाहिए कहा है, वह आपके जॉन डीवी है। इन्होंने जान लगाकर समाज के साथ साथ शिक्षा का आधार मनोविज्ञान को माना है। ठीक है, और ये थर्टी नंबर प्रश्न है कि किस मनोवैज्ञानिकों ने शारीरिक स्वास्थ्य की दृष्टि से व्यक्तियों को भेद बताए हैं? क्या वह जुंग मनोवैज्ञानिक हैं, टर्मन है, थार्नडाइक है या वर्नन है? या आपको कमेंट करके बताना है। या आप सभी के लिए मॉक क्वेश्चन है, MOCK TEST का मॉक क्वेश्चन ऐसा पहली बार शायद हो रहा है।
कि MOCK TEST में हम आप सभी के लिए मॉक क्वेश्चन दे रहे हैं। ये सभी आपके प्रिपरेशन के लिए है, आपके सिलेक्शन को पक्का करने के लिए है। तो I hope आप समझ गए होंगे। थर्टी में से जितना भी आपका स्कोर हो इस MOCK TEST में ज़रूर शेयर कीजिएगा, ज़रूर कमेंट कीजिएगा। कोई भी डाउट हो कमेंट कीजिएगा। टेलीग्राम से जुड़िए, इंस्टाग्राम से जुड़िए, साथ ही साथ ट्विटर में एकता दिखाइए, ट्विटर से जुड़िए, क्योंकि शिक्षा ही प्रकाश है। मैं मिलता हूँ आपकी अगली क्लास पर। सभी मित्रों को जय हिंद, वंदे मातरम, धन्यवाद सभी का।
जहाँ।